साथियों, आप सभी से रिक्वेस्ट है कि आप चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही लाइक और कमेंट्स भी करें। Thank you.
नमस्कार दोस्तों, भारत देश के राष्ट्रपिता कहलाने वाले और आज़ादी के प्रणेता महात्मा गांधी के विषय में नई पीढ़ी सिर्फ इतना जानती है, वह ऐसे महात्मा थे जो बिना ढाल तलवार लिए अंग्रेज़ों से भिड़ गए थे, जिनके कारण भारत देश को आज़ादी मिली, जिनके दर्शन की नए ढंग से व्याख्या से लगे रहो मुन्ना भाई हिट हो गई, जो हमारे सौ, पाँच सौ तथा दो हज़ार के नोटों पे उपस्थित रहकर हमें हरदम घूरा करते हैं। कहाँ है आज गांधी जी का परिवार, क्या करता है? देश की जनता इस परिवार के बारे में कुछ नहीं जानती। ये कुछ ऐसे सवाल हैं जिनसे टकराना हम कब का छोड़ चुके हैं। चूँकि महात्मा गांधी के नाम के साथ उनके पिता का नाम भी लगता था, इसलिए आमतौर पर लोग जानते हैं कि गांधी जी के पिता का नाम करमचंद गांधी था। करमचंद गांधी की पत्नी पुतली बाई थी। इन दोनों की संतान थे मोहनदास करमचंद गांधी, यानी हमारे प्रिय बापू। बापू के पिता यानी दादा का नाम ज़्यादा लोग नहीं जानते। उनके दादा का नाम था उत्तम चंद गांधी, जो ओत्ता बापा के नाम से मशहूर थे। आज़ादी के आंदोलन में अपना सर्वस्व न्यौछावर कर देने वाले गांधी की पत्नी कस्तूरबा गांधी थी। इन दोनों के चार बेटे थे, हरीलाल गांधी, मणिलाल गांधी, रामदास गांधी और देवदास गांधी। गांधी जी के बड़े बेटे हरिदास गांधी के मन में अपने पिता को लेकर गहरा विद्रोह और असंतोष था। चूँकि गांधी का जीवन निजी और सार्वजनिक स्तर पर एक समान था, इसलिए वह अपने बेटे के विद्रोह को लेकर कभी भी ज़्यादा उद्विग्न नहीं हुए। हरीलाल गांधी की पत्नी गुलाब बा थी, जो उनके जीवन काल में ही चल बसी थी। इन दोनों की पांच संतानें थी। रामी बहन, जिनकी शादी कुंवर जी भाई से हुई थी, ये दोनों ही अब नहीं है। बेटा रसिक भाई, जो युवावस्था में ही चल बसा था। बेटा शांति भाई बचपन में ही गुजर गया था। बेटी मनु बहन भी नहीं रही। सिर्फ हरीलाल के बेटे कांति भाई, जो बापू के साथ ही रहे और बड़े हुए, बाद में डॉक्टर बने और सम्मानित जीवन जिया। हरीलाल की बेटी रामी बहन की बेटी का नाम नीलम बहन है, जो गुजरात के नवसारी में रहती है। उन्होंने अपने नाना हरीलाल के साथ एक पुस्तक भी लिखी है। इन नीलम बहन का एक बेटा है डॉक्टर समीर, जो नवसारी में रहता है और नेत्र चिकित्सक है। डॉक्टर समीर के दो बच्चे हैं, एक बेटा एक बेटी। नीलम बहन के भाई प्रबोध भाई गुजर चुके हैं। उनकी दो बहनें कनाडा तथा गुजरात में हैं। बापू के साथ रहकर पढ़ने लिखने वाले हरीलाल के पुत्र कांति भाई गुजर चुके हैं।
उनकी पत्नी सरस्वती गांधी त्रिवेंद्रम में एकाकी जीवन व्यतीत कर रही है। कांति भाई के दो बेटे हैं। बड़ा बेटा शांति, जो अमेरिका में है, हार्ट सर्जन है। उनकी पत्नी सुजान अमेरिका में है। इन दोनों की चार संतानें हैं। चारों बेटियाँ हैं। तीन की शादी अमेरिका में हो चुकी है। कांति भाई का छोटा बेटा प्रदीप अकाउंटेंट है। अपनी पत्नी मंगला के साथ अमेरिका में रहता है। इनके दो बेटियाँ हैं। बड़ी की शादी हो चुकी है। हरिलाल की सबसे छोटी बेटी मनु बहन की शादी सुरेंद्र भाई मशरूवाला के साथ हुई थी। दोनों दिवंगत हैं। इनकी एक बेटी है उर्मी, जिसकी शादी डॉक्टर भूपत देसाई से हुई। डॉक्टर भूपत अर्थशास्त्री है, अहमदाबाद में रहते हैं। आईआईएम जैसे प्रतिष्ठित संस्थान में कार्य करते हैं। अब रिटायर है। इनके दो बच्चे हैं, बेटा मृणाल और बेटी नीनू। बेटी आर्किटेक्ट है और बेटा सिनेमाटोग्राफर है। ये हुआ महात्मा गांधी के विद्रोही पुत्र हरिलाल का कुनबा, जिनके जीवन पर हाल ही में एक बेहतरीन फ़िल्म बनी है, गांधी my father. इसमें हरिलाल की भूमिका अक्षय खन्ना ने की है। गांधी जी के दूसरे बेटे थे मनीलाल गांधी, जिनकी पत्नी का नाम सुशीला था। दोनों नहीं रहे। उनकी एक बेटी थी सीता, जिसका विवाह शशिकांत धुपेसिया से हुआ था। ये साउथ अफ्रीका में रहते थे। ये दोनों ही नहीं रहे। इनकी तीन संतान हैं, बड़ा बेटा सतीश, बेटी उमा, छोटी बेटी कीर्ति, सब साउथ अफ्रीका में रहते हैं। सतीश की पत्नी का नाम प्रतिभा है, जिनसे इन्हें तीन बच्चे हैं, मीशा, शशिका और कबीर। उमा की शादी राजन मिस्त्री से हुई थी। दोनों केप टाउन में रहते हैं और दोनों प्रोफेसर हैं। इनकी एक बेटी है जिसका नाम सपना है। कीर्ति के पति सुनील मेनन सॉफ्टवेयर इंजीनियर है। खुद कीर्ति शिक्षा सलाहकार है। इनकी बेटी सुनीता है। ये तीनों जोहान्सबर्ग में रहते हैं। मनीलाल जी के बेटे का नाम अरुण गांधी है। वे अमेरिका में रहते हैं। एम के गांधी इंस्टीट्यूट चलाते हैं तथा बापू की विचारधारा विशेषकर अहिंसा पर व्याख्यान देते हैं। इनकी पत्नी सुनंदा का निधन हो चुका है। अरुण गांधी की दो संतान हैं, बेटी अर्चना जो अपने पति मुंगेर बिहार के हरिकिशोर प्रसाद के साथ अमेरिका में रहती है। इनके दो बेटे हैं, बड़ा बेटा परितोष डॉक्टर और छोटा बेटा अनीस आर्थिक सलाहकार है। अरुण गांधी की दूसरी संतान तुषार गांधी है जो मुंबई में रहते हैं। उनकी पत्नी सोनल बड़ौदा की है। सैंतालीस वर्षीय तुषार प्रखर गांधीवादी विचारक के रूप में विख्यात है। मुंबई में महात्मा गांधी संस्थान चलाते हैं। इनकी दो संतान हैं, बेटा सिवान और बेटी कस्तूरी।
बापू के तीसरे बेटे रामदास गांधी की पत्नी का नाम था निर्मला। इनकी तीन संतान हैं। बड़ी बेटी सुमित्रा गांधी कुलकर्णी, जो अपने पति गजानंद कुलकर्णी के साथ बेंगलोर में रहती है। इनके दो बेटे श्री राम और श्री कृष्ण। इनकी बेटी सोनाली। तीनों भाई बहन मल्टीनेशनल कंपनियों में कार्यरत हैं। रामदास का बेटा कान्हा अपनी पत्नी के साथ अमेरिका में रहता है। इनकी कोई संतान नहीं है। रामदास की तीसरी संतान बेटी उषा गोकानी है, जिनके पति हरीश गोकानी है। इनकी दो संतान हैं। बड़ा बेटा डॉक्टर आनंद गोकानी मुंबई में अपनी पत्नी सेजल के साथ रहता है। वह डायबिटीज़ के मशहूर चिकित्सक है। इनका दूसरा बेटा संजय गोकानी सॉफ्टवेयर इंजीनियर है और कनाडा में रहता है। बड़े बेटे डॉक्टर आनंद के दो बेटे हैं, करण और अर्जुन। करण लंदन में है और अर्जुन मुंबई में डॉक्टर है। छोटे बेटे संजय की पत्नी का नाम है मोना। ये दोनों अपने दो बच्चों के साथ अक्षय और नताशा के साथ कनाडा में रहते हैं। गांधी जी के दूसरे बेटे मनीलाल की तीसरी बेटी का नाम इला गांधी है, जिन्हें भारत सरकार ने पद्म भूषण से नवाजा है। वह दक्षिण अफ्रीका में रहती है। इला की पांच संतान है, केदार, कुश, आशा, आशीष, आरती। आशीष और आरती जुड़वा बेटियां हैं। इनके बेटे कुश का राजनीतिक कारणों से हत्या हो गई थी। बेटी आशीष का तलाक हो गया है। इनके दो बच्चे हैं, बेटा निखिल और बेटी मीरा। दोनों अपनी मां के साथ रहते हैं। गांधी जी की सबसे छोटी संतान थे देवदास गांधी। उनकी पत्नी सी राजगोपालाचारी की बेटी लक्ष्मी थी, जो नहीं रही। इन दोनों की चार संतान हैं, राजमोहन गांधी, तारा भट्टाचार्जी, रामचंद्र गांधी और गोपाल कृष्ण गांधी। राजमोहन गांधी कुछ समय तक दिल्ली में रहे और उन्होंने पूर्व प्रधानमंत्री वीपी सिंह के साथ राजनीति में भी सक्रियता दिखाई, लेकिन अब वह अपनी पत्नी उषा के साथ अमेरिका में बस गए। इनके दो बच्चे हैं, सुप्रिया और देवव्रत। सुप्रिया की शादी हो गई, सब अमेरिका में रहते हैं। देवदास गांधी के दूसरे बेटे रामचंद्र गांधी दर्शन शास्त्र के प्रोफेसर थे। उनका दिल्ली में देहांत हो गया। उनकी पत्नी का नाम इंदु है। इनके एक ही बेटी है लीला, जो ऑस्ट्रेलिया में अध्यापक हैं। देवदास जी के तीसरे पुत्र गोपाल कृष्ण गांधी पश्चिम बंगाल के राज्यपाल रहे। अपनी पत्नी तारा के साथ कोलकाता में रहते हैं। इनके दो बेटियां हैं, दोनों विवाहित हैं, दोनों बेंगलोर में रहती है। देवदास गांधी की एकमात्र बेटी तारा भट्टाचार्जी दिल्ली के गांधी स्मृति संस्थान की डिप्टी चेयरमैन है। इनके पति डॉक्टर ज्योति भट्टाचार्जी अब नहीं रही। इनकी दो संतान हैं। बड़ी बेटी सुकन्या का विवाह दिल्ली के मशहूर उद्योगपति विवेक भरतराम से हुआ। इनकी संतान एक बेटा अक्षर विदुर है।
तारा जी का बेटा विनायक लंदन में रहता है। इनकी पत्नी विदेशी है। इनकी तीन बेटियां हैं, जिनमें से एक का नाम इंडिया है। कुल मिलाकर महात्मा गांधी के लगभग 120 सदस्यीय परिवार के बारे में आम लोग लगभग नहीं के बराबर जानते हैं। कभी नहीं जुटा बापू का पूरा कुनबा एक साथ। महात्मा गांधी के परपौत्र मुंबई वासी तुषार गांधी याद करते हुए बताते हैं, मुझे आज तक एक भी अवसर याद नहीं आता जब बापू का पूरा कुनबा एक साथ जुटा हो। हम लोग फ़ोन पर एक दूसरे से हालचाल लेते रहते हैं। सब अपने कामों में व्यस्त है। हाँ, एक बार जब गोपाल कृष्ण गांधी का विवाह समारोह था, तब सन 1971 में गांधी परिवार के अधिकतम सदस्य मौजूद थे। गांधी का कोई भी वंशज उस तरह राजनीति में नहीं उतरा जिस तरह नेहरू परिवार के सदस्य उतरे। राजनीति कोई आसान बात नहीं है। हमारे परिवार के सदस्यों ने राजनीति की तरफ रुख ही नहीं किया। बापू परिवार के किसी सदस्य को इस बात का जरा सा भी मलाल नहीं है कि वह नेहरू खानदान की तरह राजनीति और सत्ता के शीर्ष पर क्यों नहीं है। ना ही बापू ने और ना ही उनके किसी वंशज ने खुद को या अपने परिवार के सदस्य को उस तरह राजनीति के लिए तैयार नहीं किया जिस तरह अन्य कई राजनेताओं ने किया। वैसे भी गांधी राजनेता नहीं, संत थे।
साथियों, आप सभी से रिक्वेस्ट है कि आप चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही लाइक और कमेंट्स भी करें। Thank you.